बच्चों, आपका पुनः एक बार और स्वागत है आपके लिए और हम लेके आ गए हैं ऐटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा आठवीं में। आज हम विज्ञान की जो ऐटग्रेड अभ्यास पुस्तिका उसका पाठ लेके आए हैं तेरह ध्वनि। आज हम लोग ध्वनि के बारे में पढ़ेंगे और समझेंगे भी। उसके पहले अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और आपके जितने भी ग्रुप हैं, व्हाट्सएप ग्रुप चाहे दोस्तों के हों चाहे स्कूल के हों, सभी में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे अधिक से अधिक लोगों को यह मिल सके। और हमारे चैनल का नाम अवश्य याद रखिएगा, read and learn with Ranjeet Kumar. ठीक है, आज आप रंजीत सर के साथ पूरे प्रश्नों के उत्तर हल करने वाले हैं। तो पहला प्रश्न लेके आए हम आप लोगों के लिए, निम्नलिखित वाद्य यंत्रों के कंपायमान भाग लिखिए जो ध्वनि उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। जैसे वीणा, सरस्वती माता का देखा होगा आपने, हाथों में सरस्वती माता के हाथों में रहता है। तनित डोरी या तार, तबला तानित झिल्ली, ढोलक झिल्ली के द्वारा बजता है। बांसुरी आप जब फूंकते हैं तो उसे क्या कहते हैं, वायु स्तंभ। और मंजीरा जो रहते हैं आपस में टकराते हैं, यानी कि उनके घर्षण के कारण वो हमें सुनाई देते हैं या बजते हैं। अब अगला प्रश्न लेके आए हैं। अगला प्रश्न क्या है, देखो, जब हम बोलते हैं तो हमारे शरीर का कौन सा भाग कंपित होता है, स्पष्ट कीजिए। तो जब हम बोलते हैं तो हमारे शरीर का कंठ कंपित होता है, क्योंकि हम उसी से बोलते हैं ना, क्योंकि वाक यंत्र या कंठ के आर पार दो वाक तंतु इस प्रकार तनित होते हैं कि उनके बीच में वायु के निकलने के लिए एक संकीर्ण झिरी बनी होती है। जब फेफड़े वायु के बलपूर्वक झिरी से बाहर निकलते हैं तो इस प्रकार हम बोलते हैं और हमारा भाग कंपन करता है। यहाँ पर जगह नहीं थी इसके लिए हमने छोटी-छोटी राइटिंग में लिख दिया, आप भी इसका उत्तर लिख लीजिएगा। अगला प्रश्न देखो, पुरुष, महिलाओं तथा बच्चों की वाक ध्वनियां भिन्न-भिन्न होती हैं, क्यों? पुरुषों के वाक तंतुओं की लंबाई लगभग 20 मिलीमीटर होती है और महिलाओं में इसकी लंबाई लगभग 15 मिलीमीटर होती है। तो बच्चों के वाक तंतु बहुत छोटे होते हैं, यही कारण है कि पुरुषों, महिलाओं तथा बच्चों की वाक ध्वनियां भिन्न होती हैं। अगला प्रश्न देखो, मनुष्य कितनी आवृत्ति की ध्वनियां सुन सकता है? मनुष्य 20 किलोहर्ट्ज की आवृत्ति की ध्वनि सुन सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों, आप इसको याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखो, पांचवा प्रश्न है, आवृत्ति किसे कहते हैं, इसको किसमें मापा जाता है? तो प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को दोलन की आवृत्ति कहते हैं और इसको हर्ट्ज में मापा जाता है। मतलब आवृत्ति का मात्रक क्या है बच्चों? हर्ट्ज है। आवृत्ति मतलब जो बोल रहे हैं तो बार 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 जो गूंजना, आवृत्ति बार बार आना जाना, बार बार आना जाना है ना, उसे आवृत्ति कहते हैं। अगला प्रश्न, छठवां प्रश्न है, धातु की एक प्लेट को किसी सुविधाजनक स्थान पर लटकाएं। अब उस पर छड़ी से चोट करें, तत्पश्चात होने वाले अनुभव को लिखें। देखो एक स्कूल की घंटी है, यहाँ पर एक बच्चे का हाथ द्वारा इसे ठोका जा रहा है, तो यहाँ पर हमने इसे बना दिया है डायग्राम। अब यहाँ पर आप थोड़ा सा उसे लिख लीजिएगा। जैसे क्या लिखना है, धातु के एक प्लेट को किसी सुविधाजनक स्थान पर लटकाने पर उस पर छड़ी चोट से चोट मारने पर या छड़ी चोट से चोट मारने पर हम इसे कंपित होता हुआ अनुभव करते हैं। अगला है, चित्र सहित समझाइए कि ध्वनि का संचरण द्रव में भी होता है। देखिए एक बच्चा है, वह पानी भरी टंकी में नीचे घंटी बजा रहा है और वह उसमें होने वाले अनुभव को सुन रहा है। तो देखो हमने उत्तर लिखा इसका, एक हाथ में एक छोटी घंटी लीजिए और ध्वनि उत्पन्न करने के लिए इस घंटी को जल में हिलाइए। ध्यान रखिए कि घंटी बाल्टी या टब की दीवारों को ना छुएं, अपने कान को जल की सतह पर सुविधाजनक रखिए और उस कंपन को महसूस कीजिए। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न लिए लिए हमने। अगला प्रश्न क्या है आप लोगों का, संगीतमय ध्वनि शोर से किस प्रकार भिन्न है? मतलब कि संगीतमय ध्वनि शोर से किस प्रकार भिन्न है? आपको भी बड़ी अच्छी बात पता होगी। जो भी आप गाना सुनते हो आपको बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कहीं आप जैसे भीड़ भाड़ वाले स्थान में चले गए जहां बहुत हल्ला हो रहा है, बहुत वो हो रहा है, चाहे आप कहीं भी गए हो, लड़ाई झगड़े जहां होते हैं वहां गए हो, तो बहुत आपको ध्वनि एक प्रकार से कटु लगने लगती है, मतलब कि आपको पसंद नहीं आती। तो इस प्रकार की ध्वनि और संगीतमय ध्वनि में क्या अंतर है, यहाँ देखें तो संगीतमय ध्वनि वह ध्वनि है जो कानों को सुखद लगती है, परंतु शोर जैसे बस, ट्रकों आदि की ध्वनियां हमें आदि कष्ट पहुंचाती हैं, इसे ही तो शोर कहते हैं बच्चों। अगला प्रश्न देखो, ध्वनि प्रदूषण क्या है? ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख कारणों को सूचीबद्ध कीजिए। तो यहाँ पर देखो, ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। वाहनों की ध्वनियाँ, विस्फोट जो फटाके जो आप का फटना या फटाके जो आप फोड़ते हैं, मशीनों की आवाज़, लाउड स्पीकर, भवन निर्माण के समय स्थल पर उत्पन्न ध्वनियाँ, कूलर की आवाज़, ऊंची आवाज़ में चलाए गए रेडियो, टीवी आदि, और आप जो जो मन आ रहा है आपका वो लिख सकते हैं। अब क्या कह रहा है अगला प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा प्रश्न है। मानव कर्ण का नामांकित चित्र बनाकर उसकी कार्य प्रणाली को हमें समझाना है। तो देखो सबसे पहले तो आपको इस प्रकार का मानव कर्ण का नामांकित चित्र बनाना है। मैं थोड़ा छोटा कर दे रहा हूं, यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका डायग्राम बना लीजिएगा। ठीक है, अब हम थोड़ा बड़ा ले ले रहे हैं। यहाँ पर देखिए हमने मानव कर्ण का नामांकित चित्र आप लोगों के लिए बनाया है। आप भी इसी प्रकार का मानव कर्ण का नामांकित चित्र बना दीजिएगा और उसको समझाते हुए यहाँ पर हमने डिटेल लिखा है। तो यहाँ पर डिटेल देखिए आप लोग, कान की बाहर, कान के बाहरी भाग की आकृति कीप या फनल जैसी होती है। जबकि ध्वनि इसमें प्रवेश करती है तो यह एक नलिका से गुजरती है, जिसके सिरों पर एक पतली तनित झिल्ली होती है। इसे कर्णपटह कहते हैं। यह एक महत्वपूर्ण कार्य करता है। यह जानने के लिए कर्णपट क्या कार्य करता है, आइए कर्णपट बनाए। बना लिए हमने ऊपर ना बच्चों, बनाए ना, आपने भी देखा ना हमने कर्णपट बनाए एक ऊपर। अब देखो, कर्णपट एक तनित रबड़ की सीट के समान होता है। ध्वनि के कंपन कर्णपट को कंपित करते हैं और कर्णपट कंपनों के आंतरकर्ण तक भेज देता है, मतलब अंदर की तरफ भेज देता है जो भी ध्वनि आप सुनते हैं। वहां से संकेतों को मस्तिष्क तक भेज दिया जाता है और इस प्रकार की प्रक्रिया द्वारा हम पूरे सुनाई की प्रक्रिया को या जो भी हम सुनते हैं या ध्वनि हमारे कानों में प्रवेश करती है हम उसको सुन लेते हैं। तो देखा बच्चों, हमने पूरे के पूरे दसों प्रश्नों को हल कर दिया ना, और कितने अच्छे तरीके से किया। यहाँ पर कोई प्रॉब्लम आई क्या आपको? नहीं। तो इसी प्रकार के तो वीडियो के लिए कह रहा हूँ मैं आपको, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वार्षिक में भी आपको देखिएगा इस चैनल के द्वारा कितनी अच्छी जानकारी प्राप्त होती है। तो वार्षिक के जो पेपर हैं उसके लिए आपको तो यहाँ पर बहुत अच्छे मोस्ट इंपॉर्टेंट, मतलब जो पेपर में आएंगे और जो, जो पेपर का सॉल्यूशन है वो बहुत अच्छे से आपको मिलेगा यहाँ पर। इसलिए प्लीज़ चैनल को इसको सब्सक्राइब कर लो और बहुत अच्छे तरीके से और आपको पढ़ना है तो इसी चैनल में बने रहने के लिए प्लीज़ इसको शेयर भी अवश्य कीजिए दोस्तों में। सबसे पहले सब्सक्राइब करो, फिर दोस्तों में शेयर कर दो, सभी ग्रुपों में जितने आपके पास ग्रुप हैं सभी को भेज दो, आपके दोस्तों को भी वह भी भेजें, ऐसा उन्हें भी बताओ और लाइक भी अवश्य करें। तो ठीक है बच्चों, हम अगले वीडियो लेके आते हैं आप लोगों के लिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। और हमको आपसे, अगर आपको हमें हमसे बातें करना है कुछ भी तो प्लीज़ कमेंट कर लीजिएगा। हम देखिए सभी बच्चों कमेंट लेते हैं और सभी को अपना रिप्लाई भी देते हैं और जिसको ज़रूरत पड़ती है हम उससे बात भी कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Thank you for watching.